अस्सलाम वालेकुम। तो जी आज मैं एक और वीडियो लेके आप लोग के पास आई हूँ और आज की जो वीडियो है वो बड़ी मज़े की और इंटरेस्टिंग वीडियो है, बहुत क्लियर वीडियो है। वो है rebonding की, hair rebonding, ठीक है। आ, तो सबसे पहले मैं आप लोग को ये बता दूं कि what is rebonding, rebonding क्या है। Rebonding is a chemical procedure जो हमारे बालों को बिल्कुल डेड स्ट्रेट कर देता है, ठीक है, ओके। मतलब एक आर्टिफिशियल लुक दे देता है हमारे बालों में। उसके बाद कोई भी एक्सप्रेशंस नहीं होते, लाइक बालों के जो एक्सप्रेशंस होते हैं वो वेव्स होते हैं, कर्ल्स होते हैं या उनका फिजिनेस होता है, वो एक्सप्रेशंस होते हैं बालों के। rebonding के बाद ये सारे एक्सप्रेशंस ख़त्म हो जाते हैं, ठीक है। और वो हमारे बालों को जो rebonding है वो केमिकल से बिल्कुल स्ट्रेट कर देता है, हमारे बालों के बॉन्ड्स को तोड़कर उन्हें एक नया और न्यू स्ट्रक्चर दे देता है, मतलब रीस्ट्रक्चर कर देता है बालों को, ठीक है। और rebonding में आपको बता दूं कि rebonding में जो मेन प्रोसेस है, मतलब जो मेन कैरेक्टर्स है वो दो कैरेक्टर्स है मेन, एक rebonding का प्रोडक्ट और दूसरा हमारा आयरन, ठीक है। अगर हमारा प्रोडक्ट अच्छा नहीं है तो फिर हमारा आयरन अच्छा होना ना होना कोई मैटर नहीं करता है, ठीक है। और अगर हमारा आयरन अच्छा नहीं है तो हमारा प्रोडक्ट अच्छा ना होना कोई मैटर नहीं करता है। मतलब जितना काम हमारा आयरन कर रहा है उतना ही काम हमारे प्रोडक्ट का भी है। तो सिलेक्शन ऑफ टूल्स और सिलेक्शन ऑफ प्रोडक्ट दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हाँ जी, तो अगर हमारा टूल और हमारा प्रोडक्ट दोनों ही चीज़ें ठीक हमारे पास मौजूद है तो फिर थर्ड पॉइंट आता है हमारे पास हमारा प्रोसेस, ओके। rebonding के प्रोडक्ट और टूल्स के होने के साथ rebonding में टूल्स और प्रोडक्ट तो मेन कैरेक्टर है ही है, ठीक है। मतलब अगर प्रोडक्ट अच्छा नहीं है तो rebonding के आयरन या स्ट्रेटनर का कोई काम नहीं है, मतलब यूजलेस है। और अगर हमारे पास स्ट्रेटनर अच्छा नहीं है तो पर हमारा प्रोडक्ट का कोई काम नहीं है। और साथ साथ प्रॉपर प्रोसेस, ये भी बहुत मैटर करता है। तो आगे की जो वीडियो मैंने आप लोग के लिए बनाई है आपको उसको प्रॉपरली देखना है कि मैंने किस प्रोसेस के साथ, और उस वीडियो को अगर आपको नहीं समझ आता है आप दो बार, तीन बार, चार बार देखें, आपको बहुत क्लियरली हर चीज़ समझ, समझ आ जाएगी। मैंने कुछ चीज़ें बहुत डिटेल में बनाई हैं ताकि आपको समझ आ जाए कि किस तरह से काम करना है। और आज की जो वीडियो है वो बिल्कुल वर्जन हेयर पर है। अच्छा जी, तो पहले मैं ये बता दूं कि what is virgin hair. तो वर्जन हेयर वो हेयर होते हैं जिनके ऊपर आज तक कभी भी कोई केमिकल वर्क नहीं किया गया हो। तो रहा अब केमिकल वर्क क्या होता है, तो केमिकल वर्क ये होता है like highlights, low light, base colour, streaking, balayage, ombre, relaxing, keratin या what ever जो भी चीज़ है, जितने भी blah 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 chemical work है वो आज तक उन बालों पर नहीं हुए हो। लाइक वो एक बिल्कुल न्यू न्यू बॉर्न हेयर्स हैं, ठीक है। मतलब आपका अपना कुदरती बाल है जिसके ऊपर अब तक कोई केमिकल नहीं लगा है, ठीक है, कोई भी ट्रीटमेंट नहीं हुआ है उन बालों के ऊपर, उसे हम वर्जन हेयर कहते हैं, ठीक है।
और ये जो प्रोसेस है ये सारा वर्जन हेयर के ऊपर है। आज आपको वर्जन हेयर के ऊपर वीडियो दी है। इंशाल्लाह फर्दर आपको केमिकल ट्रीटेड हेयर और रिलैक्सिंग और एक्सटेंसो या आप किसी और ब्रांड के साथ भी चाहते हो मैं आपको काम करके बताऊं, उसका रिव्यू दे दूं, तो आप मुझे वो नीचे कमेंट बॉक्स में बता दो, ठीक है। और वीडियो को, पूरी वीडियो को डिटेल में गौर से देखना है क्योंकि लास्ट में एज यूजुअल क्वेश्चन आंसर्स होंगे, ठीक है जी। चलो हम अपनी वीडियो को देखते हैं।
हाँ जी, तो आज जिस प्रोडक्ट के साथ हम काम कर रहे हैं वो है क्रूसेट की rebonding kit, ठीक है। और आयरन जो मैंने लिया है वो फ्रेमेसी ब्रांड का लिया है, ये सेरामिक आयरन है। सेरामिक आयरन की डिटेल्स मैं आपको किसी वीडियो में, मतलब आयरन्स के जो डिफरेंट शेड्स होते हैं वो मैं आपको डिटेल वीडियो उसकी बना के बता दूँगी, ठीक है। तो ये फ्रेमेसी ब्रांड का सेरामिक आयरन है। और जो मैंने ये नरिशिंग मास्क लिया है लास्ट में वॉश करने के लिए वो फाजीन कंपनी का है, ठीक है। तो अब हम अपनी क्लाइंट के बाल देख लेते हैं कि बाल बालों का टेक्सचर कैसा है। इनके बालों का टेक्सचर अच्छा था, हेल्दी था इनका बाल, घना भी बाल था और इनका बालों में अच्छा खासा वेव्स भी था। लेकिन ये था कि इनका बाल बिल्कुल वर्जन था, इनके बालों पे आज तक इन्होंने कोई केमिकल वर्क नहीं किया है, ठीक है। तो सबसे पहले जो है मैं बालों की पार्टिंग कर लूँगी, बालों को फोर पार्ट्स में डिवाइड कर दूँगी या टू पार्ट्स में या थ्री पार्ट्स में, अकॉर्डिंग टू जैसे मैं उसको कैरी कर सकती हूँ उस तरह से मैं इसको डिवाइड कर दूँगी। और सारे बालों को जो बैक साइड पे लेकर उनको हल्का सा वेट कर दूँगी। अच्छा, बालों को वेट इसलिए कर रही हूँ ताकि जो मेरा एप्लीकेशन का अप्लाई करना है ना वो बहुत स्मूथली और इजीली हो जाए, ठीक है। और वेट करने से एक ये भी हमें हेल्पफुल हो जाती है कि जो जब हम एप्लीकेशन मतलब प्रोडक्ट अप्लाई कर रहे होते हैं अपने बालों पर, तो जो नीचे वाले बाल हैं, मतलब जिन पे हमने पहले लगाया होता है, उसका प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है, तो वो प्रोसेस थोड़ा सा स्लो हो जाता है, जिससे हमारा बाल बिल्कुल डैमेज और ड्राई की तरफ नहीं जाता है। और अगर मैं इसको बिना पानी के ड्राई वाले बालों पे लगा दूंगी प्रोडक्ट, तो वो ये होगा, एक तो प्रोसेस स्पीड के साथ स्टार्ट हो जाएगा, मतलब तेज़ी के साथ अपना प्रोसेस शुरू कर देगा प्रोडक्ट, और दूसरा ये कि मेरा प्रोडक्ट जो है वो ज़्यादा यूज़ होगा। ये आप ट्राई करके ज़रूर देखिएगा कि जब भी आप वेट बालों पे काम करते हो तो आपका जो प्रोडक्ट है वो कम क्वांटिटी में जाता है और इससे आपका बाल बिल्कुल भी ड्राई या डैमेज नहीं होता है, ठीक है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस वाली तकनीक को कि आप बालों को प्रोडक्ट अप्लाई करने से पहले बालों को हल्का सा गीला कर लें, मतलब थर्टी परसेंट तक वेट कर लें और फिर आप अपना प्रोडक्ट अप्लाई करेंगे, ओके। अब प्रोडक्ट अप्लाई करने से पहले आप लोग ग्लव्स पहन लीजिएगा क्योंकि जो इसकी फ़र्स्ट क्रीम है वो थोड़ी सी हार्मफुल होती है स्किन के लिए। और ट्राई कीजिएगा ये इसका प्रोडक्ट जो है वो मतलब स्कैल्प पर भी ना लगे, अदरवाइज़ ये बालों को जड़ से ही उखाड़ देगा, ठीक है। तो एप्लीकेशन का तरीका भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले आप लोग ये प्रोडक्ट देख लें। आ, मैं आपको प्रोडक्ट दिखा देती हूँ कि मैं जो प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ वो क्रूसेट ब्रांड का है और इसके अंदर तीन का तीन तरह के बॉक्सेस होते हैं।
एक नंबर वन क्रीम जो स्ट्रेटनिंग क्रीम होती है, इसके बाद नंबर टू जो होता है इसका नरिशिंग मास्क होता है और उसके बाद नंबर थ्री होती है जो इसका फिक्सर होता है, ठीक है। यूजुअली मैं जो उसका नंबर सेकंड वाला पार्ट है वो स्किप कर देती हूँ, मैंने कभी भी इसका नंबर सेकंड वाला पार्ट यूज़ नहीं किया है। अभी जब ये बॉक्स मैं खोलूँगी तो आपको नज़र आ जाएगा, इसका तीनों बॉक्सेस नज़र आ जाएंगे। और ये जो बॉक्स है ये इकोनॉमी इकोनॉमी बॉक्स है, मतलब इसका ये 500 ग्राम्स का बॉक्स है और इस पर मैं शोल्डर से थोड़े नीचे तक मतलब दो क्लाइंट ले सकती हूँ, मतलब दो क्लाइंट के बाल कवर हो जाएंगे, ठीक है। ये देखिए इस तरह से इसमें ये तीन जार मौजूद होते हैं। नंबर वन जो इसका है वो है इसका स्ट्रेटनिंग क्रीम, मतलब rebonding cream, और नंबर टू जो वो है इसका मास्क होता है, और नंबर जो थ्री है वो इसका है फिक्सर। ओके, ये इसकी नंबर वन है rebonding cream. और ये बिल्कुल अच्छी तरह से इसकी पैकेजिंग देखिए आप, प्लास्टिक की बॉटल है और ये पूरी तरह से अंदर से सील पैक होती है इस तरह से, ठीक है। और इसको ये मेरा बहुत पुराना एक्सपीरियंस है इसके साथ, मैं तकरीबन आठ दस साल से इसको भी यूज़ कर रही हूँ। बाकी अकॉर्डिंग टू मतलब अकॉर्डिंग टू कस्टमर है कि अगर कोई कस्टमर कहता है मुझे लॉरियल से कराना है या किसी स्पेसिफिक ब्रांड का नाम लेता है तो मैं उससे भी काम कर लेती हूँ। यूजुअली मैं ये यूज़ करती हूँ, तो मैंने कहा इसका डेमो मैं आप लोग को दे दूँ। और इसके अलावा अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं किसी और कंपनी का डेमो आपको दूँ तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, तो मैं ज़रूर शेयर करूँगी, ठीक है। और अब देखिए ये बिल्कुल पतली पतली स्लाइस लेनी है, आप लोग को नज़र आ रहा होगा मैं किस तरह से ले रही हूँ। और ये गीला बाल है, मतलब थर्टी परसेंट वेट बाल है मेरा, और इसके ऊपर क्रीम बहुत स्मूथली और इजीली अप्लाई होती है और प्रोडक्ट कम यूज़ होता है, ठीक है। लेकिन कम यूज़ होने का मतलब ये नहीं है कि आप लोग कम लगाएंगे, आप लोग जिस तरह से लगाते हैं उसी तरह लगाएंगे। जब आप इसको इमल्सिफाई करेंगे, मतलब इसको अप्लाई करेंगे अच्छी तरह से, तो आपको खुद आइडिया हो जाएगा, क्योंकि प्रोडक्ट की क्वांटिटी जो आप ऊपर से स्टार्ट कर रहे हो एप्लीकेशन, नीचे तक मतलब एंड तक बिल्कुल सेम होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि हमने ऊपर तो बहुत भर भर के लगा लिया और नीचे के बालों में हल्का सा हाथ फेर लिया, इससे हमारे रिजल्ट पे बहुत इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। पतली पतली स्लाइसिंग लेकर प्रोडक्ट की अच्छी क्वांटिटी लेकर उसको लगाएंगे और फिर उसको अपने हाथों से थंब और दो फिंगर से नीचे की तरफ फैलाते जाएंगे, ठीक है। ये देखिए जिस तरह से मैं कर रही हूँ। और स्लाइसिंग जितनी पतली और बारीक होगी प्रोडक्ट उतना अच्छा अप्लाई होगा आपका, ठीक है। और अगर ड्यूरिंग एप्लीकेशन आपको ऐसा लग रहा है कि आपका बाल ड्राई हो रहा है तो फिर आप जो है वो बाल दोबारा से वेट कर सकते हो, ठीक है। ये देखिए जिस तरह से मैं कर रही हूँ। और रूट्स पर बिल्कुल भी नहीं लगाना है ये प्रोडक्ट, क्योंकि ये प्रोडक्ट रूट्स के लिए बहुत हार्मफुल है। इवन अगर रूट्स पे ज़रा भी लग गया तो इट्स टू मच डेंजर, ये आपको मतलब आपके बालों को सर से उखाड़ ही देगा, ठीक है। तो आप लोग को बिल्कुल रूट्स को बचा के काम करना है। जो बिगनर्स है वो बहुत एहतियात के साथ काम करे, एक दो बार पहले अपने घर में ट्राई करे, प्रैक्टिस करे आयरन की, सिर्फ आयरन करने की, क्योंकि आयरन भी हमें बहुत करीब से स्कैल्प के चलाना होता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम अपने क्लाइंट का गरम गरम स्कैल्प जला दें, मतलब गरम गरम आयरन से स्कैल्प जला दे, ठीक है। तो पहले आप लोग प्रैक्टिस करो कि स्लाइसिंग मतलब पतली पतली स्लाइसिंग लेके आयरन चलाओ खूब, ताकि आपको आयरन चलाने की अच्छी प्रैक्टिस हो जाए, ठीक है। मतलब आयरन मतलब स्ट्रेटनर, मैं आयरन स्ट्रेटनर को बोलती हूँ क्योंकि स्ट्रेटनर को आयरन भी कहा जाता है, ठीक है। ये देखिए मैं किस तरह से दोबारा से फिर सारे बाल भी उठाती हूँ और उनको भी अच्छी तरह से अप्लाई कर लेती हूँ, ठीक है। बहुत अच्छी तरह से प्रोडक्ट को अप्लाई करना है, जिस तरह से आप ऊपर से नीचे की तरफ करेंगे और बिल्कुल सेम क्वांटिटी होनी चाहिए, जिससे आपका रिज़ल्ट भी बहुत अच्छा आएगा, ठीक है। अब ये फर्स्ट क्रीम ही एप्लीकेशन चल रही है, पहले मैं ये फर्स्ट पार्ट कंप्लीट करूँगी, फिर इसके बाद मैं इसके साइड वाला सेकंड पार्ट लूँगी, फिर मैं फ्रंट वाला थर्ड पार्ट और फिर फोर्थ पार्ट। इस तरह से मैं चारों पार्टों को पतली पतली स्लाइसिंग में लेकर प्रोडक्ट पूरे सर में अप्लाई कर दूँगी। आप लोग ये एप्लीकेशन देखें, फिर हम आगे मिलते हैं, ठीक है।
हाँ जी, तो बस अब ये ऑलमोस्ट हमारी rebonding का फर्स्ट पार्ट है जो वो कंप्लीट हो चुका है, मतलब हमारी फर्स्ट क्रीम की एप्लीकेशन बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है, ठीक है। ये हमारी rebonding का फर्स्ट स्टेप था, ठीक है, जो मुकम्मल तौर पे कंप्लीट हो गया है। और अब इसको हमें इसी तरह से छोड़ना है लगाकर जब तक जब तक हमारे बालों का बॉन्ड नहीं टूट जाता है, ठीक है। मैं अभी आपको आगे बॉन्ड चेक करना बताऊंगी कि किस तरह से बॉन्ड चेक करते हैं। जब हमारा बाल अगर वर्जन हेयर है तो एटलीस्ट हम बालों में क्रीम लगाकर, और अगर हमारा बाल घना है, ठीक है, तो एटलीस्ट 10 मिनट क्रीम लगाकर इसके बाद हम अपने बालों से मतलब एक सिंगल बाल उठाएंगे, बिल्कुल सिंगल बाल, इसमें दूसरा बाल नहीं होना चाहिए, और उसको दोनों फिंगर्स की मदद से स्ट्रेच करेंगे लाइक रबड़ की तरह, ये देखिए इस तरह से। तो अगर ये टूट जाता है तो that means हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो गया है, हमारे बालों का बॉन्ड टूट चुका है, ठीक है। और मैंने चार पार्ट किए थे तो मैं चारों पार्ट में से एक एक बाल उठाऊंगी। ये देखिए मैंने चौथे पार्ट में से, दूसरे पार्ट में से उठाया है और इसको भी मैं इसी तरह से स्ट्रेच कर रही हूँ। ये देखिए सिंगल बाल, और अब ये टूट जाएगा, ठीक है, देख टूट चुका है, that means मेरा ये प्रोसेस पूरा हो गया है, ठीक है। इस प्रोडक्ट का एक ये है कि इसमें कोई टाइम लिमिट नहीं दे सकते हैं, ये डिपेंड करता है हमारे कस्टमर के बालों पर।
ओके, देखिए बात को गौर से सुनिए। ये जो कहा जाता है कि आप 40 मिनट क्रीम लगा लें, आप 25 मिनट लगा लें, ये बिल्कुल गलत है। हर किसी के बालों का टेक्सचर अलग होता है, तो आपको 10 मिनट बाद बालों को चेक करना शुरू करना है। अगर नहीं हुआ है तो फिर 5 मिनट बाद चेक करें, अगर फिर नहीं हुआ है तो फिर 5 मिनट बाद चेक करें। कुछ बालों में ये 10 मिनट के अंदर भी हो जाता है और कुछ बालों में ये अच्छा खासा टाइम भी ले लेता है, ठीक है। मैंने कुछ टाइम पहले एक rebonding की थी तो उसमें एटलीस्ट 30 टू 35 मिनट्स तक गया था, लेकिन अगर मैं उसको चेक नहीं करती रहती और वो 5 मिनट के अंदर हो जाता और मुझे पता नहीं चलता तो क्लाइंट का बाल जल के भुन के हाथ में भी आ सकता है, ठीक है। तो आपको प्रोडक्ट लगाने के बाद बिल्कुल अलर्ट रहना है। एवरी 10 मिनट्स के बाद, मतलब टेन, फर्स्ट 10 मिनट के बाद आपको एवरी 2 3 या 4 मिनट बाद चेक करना है, करते रहना है, ठीक है। और जब आपको लगे पूरी तरह से कि आपके बालों का अब बॉन्ड टूट चुका है तो आप जैसे ही आप एक सिंगल बाल को लेके बालों को स्ट्रेच करते हैं और अगर वो रबड़ की तरह खिंच रहा है तो that means आपका प्रोसेस इन प्रोसेस है आपका, ठीक है। और अगर वो टूट जाता है तो आप इमीडिएटली उनको वॉश करा देंगे बालों को, ठीक है, सिर्फ सादे पानी से। और इसकी वॉशिंग भी बहुत अच्छी होनी चाहिए, लाइक ऐसा नहीं आपने पानी डाला और आप आ, आ गए, बहुत अच्छी तरह से आपको प्रोडक्ट को निकालना है, क्योंकि जिस जगह पे भी प्रोडक्ट रह जाएगा बालों में उसी जगह पर वेव आ जाएगा, ठीक है। जब ये हम कंप्लीट करने के बाद देखते हैं ना हमारे बालों में वेव आ गया है, हमारे बालों में यहाँ वहाँ वेव रह जाता है, तो that means हमने उस प्रोसेस को सही नहीं किया है या उस जगह पे प्रोडक्ट रह गया था या हमने कम टाइम दिया है, ठीक है। और मेरी इस क्लाइंट का मैं आपको एक टाइम बता दूं, मेरा इस क्लाइंट ने तकरीबन 25 मिनट्स लिए थे अपने बालों के। इनके बालों का बॉन्ड जो टूटा था ना, मतलब वो तकरीबन 25 मिनट में टूटा था, ठीक है। लेकिन मैंने 10 मिनट बाद चेक करना शुरू कर दिया था और फिर मैं हर 5 से 6 मिनट बाद अगेन अगेन चेक कर रही थी, क्योंकि मैंने 25 मिनट तक लगा के छोड़ नहीं दिया उनको और ऐसा नहीं किया कि मैं 25 मिनट बाद उठ के चेक कर रही हूँ। हो सकता है कि इनका बाल जल्दी भी हो जाता, ठीक है। जबकि हमें काम करते करते अंदाज़ा हो जाता है, लेकिन इन चीज़ों में एहतियात बहुत ज़रूरी है, चाहे हम जितने भी एक्सपर्ट हो, ठीक है। अच्छा, सादे पानी से वॉश कराएंगे और वॉश भी बहुत प्रॉपर वॉश होगा। इसके बाद इस, इस बालों को हम अच्छी तरह से टॉवल ड्राई करेंगे और फिर नॉर्मल ड्राई करेंगे, मतलब आयरन से ड्राई कर लेंगे। प्रॉपर ड्राई के बाद ही हम अपना आयरन यूज़ करेंगे, ठीक है। आयरन को हम गीले बालों पे यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। इससे हमारा आयरन की जो एज होती है ना, मतलब उसका जो काम होता है वो बहुत ख़राब हो जाता है। लाइक उसकी जो प्लेट्स होती है, सेरामिक प्लेट्स होती है, वो ख़राब हो जाती है और हम, वो हमें 100% रिजल्ट नहीं देता है, ठीक है। तो अब मैं अपना आयरन स्टार्ट कर रही हूँ करना। तो आप लोग देखो मैं कितनी बारीक बारीक पार्टिंग्स ले रही हूँ आयरन करने के लिए। और आयरन में मैं जब अपनी पार्टिंग्स उठाऊंगी, स्लाइसिंग उठाऊंगी, तो एक स्लाइस पे एटलीस्ट मैं 10 टाइम्स आयरन चलाऊंगी, 10 टाइम्स, क्योंकि मेरा हेयर वर्जन है और मेरा हेयर थिक है, मेरा हेयर पतला नहीं है। मैं आगे आपको इंशाल्लाह पतले थिन हेयर्स पर, ट्रीटेड हेयर्स पर किस तरह से काम करते हैं वो भी करके बताऊंगी, ठीक है, और वो किस तरह से करते हैं।
ठीक है। तो ये जो बाल है ये वर्जन हेयर है और ये अच्छा घना मोटा बाल है, तो मैं इस पर काम कर रही हूँ, ठीक है। और मैं अपने आयरन को, अच्छा आयरन भी चलाने का एक तरीका है, मैं सिर्फ बालों पे रख के हल्का हल्का फेरूंगी नहीं, मुझे आयरन को बहुत अच्छे से प्रेस करना है, दबाना है बालों पर और अच्छी तरह से उसको प्रेस करते हुए खींचना है, ठीक है। बहुत अच्छी तरह से मैं इसे प्रेस करूँगी और फिर नीचे की तरफ खींचूँगी और मैं तकरीबन 8 से 10 बार या 10 से 12 बार अपने आयरन को एक ही स्लाइस पर चलाऊँगी, ठीक है। और ये घना और मोटा बाल है, ठीक है, और वर्जन हेयर है, तो मैं इसका बता रही हूँ, ये बात याद रखिएगा, ये ट्रीटेड हेयर और हाईलाइट्स वाला या लो लाइट्स वाला बाल नहीं है, ये मैं आपको वर्जन हेयर की टेक्निक बता रही हूँ, ठीक है। और बालों सॉरी आयरन को बहुत अच्छी तरह से स्ट्रेटनर को प्रेस करना है बालों पे और उसको खींचना है, ठीक है। बिल्कुल ढीले ढीले हाथों से काम नहीं करना है। और आयरन स्ट्रेटनर प्रोफेशनल होना बहुत ज़रूरी है। ऐसा ना हो कि आप कोई भी दो ढाई हज़ार का लोकल आयरन मार्केट से उठा ले और फिर ये कहो कि आप ही हमारा तो रिज़ल्ट ही नहीं आया, तो उसकी ज़िम्मेदारी मेरी नहीं है। जब तक आपके पास प्रोफेशनल आयरन नहीं है आपका काम अच्छा नहीं होगा। इस काम के लिए प्रोफेशनल आयरन होना बहुत ज़रूरी है। और ये एक बार की इन्वेस्टमेंट है, मैं ये आयरन 10 साल से यूज़ कर रही हूँ। इसके बाद मैंने 10 तरह के और आयरन ले लिए। ये देखिए इस आयरन का रिज़ल्ट आप देखो कितना ऑसम रिज़ल्ट है, आप सिर्फ इसका रिज़ल्ट चेक करो, ठीक है। ये मैं आपको इसीलिए दिखा रही हूँ ताकि आप लोगों को आइडिया हो कि एक प्रोफेशनल आयरन और एक लोकल आयरन में क्या फ़र्क है। लोकल आयरन से तो हम नॉर्मल स्ट्रेटनिंग तो घर में डेली बेसिस पे कर सकते हैं, लेकिन हम प्रोफेशनल काम नहीं कर सकते। हम क्लाइंट से छः हज़ार, सात हज़ार, आठ हज़ार अकॉर्डिंग टू एरिया, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार चार्ज कर रहे होते हैं और हम आयरन लोकल रखते हैं, जिससे हमें हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट नहीं मिलता। इतनी मेहनत के बाद भी, मतलब चार पाँच छः घंटे खड़े रहते हैं और हमें रिज़ल्ट नहीं मिलता क्योंकि हमारे पास हमारे टूल्स ही प्रॉपर नहीं होते, ठीक है। ये देखिए मैं अब सेकंड पार्ट पर आ गई हूँ और इसी तरह से मैं पतली पतली स्लाइसिंग लूँगी और एक स्लाइस को एटलीस्ट आठ से दस बार या दस से बारह बार अकॉर्डिंग टू हेयर मैं आयरन को पास आउट करूँगी, ठीक है। और इसी तरह से मैं अपना पूरा हेड कवर कर लूँगी। ये देखिए आप लोग बालों का सिर्फ लुक देखो कैसा औसम आ रहा है, ठीक है। और मेन आयरन मेन प्रोसेस ही rebonding में ये है क्रीम के बाद। अगर आपकी क्रीम ने अच्छा बॉन्ड तोड़ लिया है तो इसके बाद आपका आयरन अच्छा होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर ये वाला पार्ट आप लोगों ने इस आयरन पे मेहनत नहीं की तो आपको हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट नहीं मिलेगा। और अगर आप लोगों ने इस पर एक बार आयरन अच्छा कर लिया तो आपको एंड में आयरन की नीड ही नहीं होगी। जब मैं ये वीडियो का एंड दिखाऊंगी ना ड्राई करते वक्त, तब आप देखिएगा कि मुझे ड्राई से ही ऐसा रिज़ल्ट मिल गया, क्योंकि मैंने अपने आयरन में बहुत मेहनत की है, ठीक है। और अगर आप लोग भी इस इस आयरन को, और मुझे इस आयरन को मैं बताऊं तकरीबन इधर मतलब इतने बालों को करने में डेढ़ से पौने दो घंटे लगे, क्योंकि मैं ये अकेली कर रही थी। अगर मेरे साथ दो तीन और लड़कियां होती तो शायद ये काम जल्दी हो जाता, लेकिन मुझे डेढ़ से दो घंटे लगे इस बालों को कवर करने में, ठीक है। क्योंकि मैंने एक एक स्लाइस पे तकरीबन आठ से दस बार आयरन चलाया है और कहीं मतलब दस से बारह बार भी चला लिया है।
ये देखिए मेरा आयरन ऑलमोस्ट पूरा हो गया है, पूरे बालों का पतली पतली स्लाइसेस के साथ ही मैंने काम किया है। अब मैं लास्ट में एक फिनिशिंग लुक दे रही हूँ, आयरन चला रही हूँ और इसके बाद मैं अपना फिक्सर लगाऊंगी, ठीक है। और फिक्सर का काम ये होता है कि अब मैंने जिस तरह से ये आयरन चलाया है तो फिक्सर मेरे इस प्रोसेस को फिक्स कर देगा और मेरे बालों को परमानेंटली स्ट्रेट कर देगा, ठीक है। ये देखिए आप लोग रिज़ल्ट देखो, ठीक है। अगर आप लोग भी एक बार इस तरह की मेहनत कर लो तो बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। जो भी लड़कियां rebonding के लिए बिगनर्स परेशान है वो इस वीडियो को एक दो बार देख लोगे तो बहुत अच्छी तरह से आप लोगों को rebonding करना आ जाएगी। और सबसे इम्पॉर्टेंट आपके टूल्स और आपका प्रोडक्ट सिलेक्शन बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अब मैं इसका नंबर टू क्रीम लगाऊंगी, ये है इसकी नंबर टू। नंबर टू तो मैं खैर यूज़ ही नहीं करती वॉश के बाद, ये नंबर थ्री है, ठीक है। मतलब मेरा फर्स्ट स्टेप था फर्स्ट क्रीम अप्लाई करना, मेरा सेकंड स्टेप था आयरन करना, मेरा थर्ड स्टेप है फिक्सर लगाना, ठीक है। मेरा थर्ड स्टेप है फिक्सर लगाना। ये भी सील पैक होता है, मैं इसको ओपन करूँगी और मैं इसको, और बची हुई क्रीम को याद रखिएगा कि टाइटली बंद करके रख दीजिएगा, ऐसा नहीं आप उसे तीन चार घंटे के लिए खुला छोड़ दें, क्योंकि फिर इस प्रोडक्ट की पावर कम हो जाती है, ओके। और बेटर ये कि आप इसको आधा आधा डिवाइड कर लो, क्योंकि मैं अक्सर ये करती हूँ कि अपने प्रोडक्ट को जो है ना आधा आधा डिवाइड कर लेती हूँ ताकि मेरा प्रोडक्ट का जो पावर है वो कम ना हो। अब मैं फिक्सर भी जो है ना बिल्कुल पतली पतली स्लाइस लूँगी और ऊपर से नीचे तक ड्राई बालों पे ही लगाऊंगी, ठीक है। ये याद रहे, नंबर वन क्रीम जो है वो मैंने वेट बालों पे लगाई है और ये जो नंबर थ्री क्रीम है मतलब जो फिक्सर है वो मैंने ड्राई बालों पे लगाया है, ओके। ऊपर से नीचे तक एक ही क्वांटिटी होनी चाहिए हमारे प्रोडक्ट की। और हाँ, नंबर टू क्रीम अगर आपके स्कैल्प पे भी लग जाता है तो नो इशू, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये कोई डैमेज नहीं करेगा आपके बालों को, ठीक है। आपकी स्कैल्प को या आपके हेयर्स को बिल्कुल भी डैमेज नहीं करेगा। और हाँ, इसकी टाइम लिमिट, अच्छा मेरी फर्स्ट एप्लीकेशन ने 25 मिनट्स का टाइम लिया था, तो मैं 12 मिनट्स मतलब जितना हमारी फर्स्ट एप्लीकेशन टाइम लेती है उसका आधा टाइम हमें फिक्सर रखना होता है, ठीक है, ना उससे ज़्यादा ना उससे कम, ये बात याद रहे। तो जब भी हम क्लाइंट के बालों पे प्रोडक्ट अप्लाई करेंगे तो हम अपना टाइम नोट करेंगे, ओके। और टाइम हमारा फर्स्ट स्लाइस से ही स्टार्ट हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि मैंने अपना पूरा सर कंप्लीट कर लिया बीस मिनट में और इसके बाद मैं अपना टाइम स्टार्ट कर रही हूँ, नहीं, मेरी फर्स्ट स्लाइस एप्लीकेशन से ही मेरा टाइम स्टार्ट हो जाता है और जब तक फिर मेरा बॉन्ड नहीं टूटता है वो टाइम रहता है, ठीक है। जैसे अगर मैंने नीचे के बालों में अप्लाई करना शुरू कर दिया और मेरा अगर वेट हेयर होता है तो मेरा बाल बहुत सेफ और सिक्योर हो जाता है, ठीक है। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी बात समझ आ रही होगी और अगर समझ आ गई है तो प्लीज़ नीचे मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। फिक्सर का टाइम जो हमारा फर्स्ट एप्लीकेशन का टाइम होता है उसका आधा टाइम होता है। अगर मेरा बॉन्ड पंद्रह मिनट में टूट जाता तो मैं ये क्रीम सात मिनट लगाती या आठ मिनट लगाती, ठीक है। फिक्सर जो है मैं सात या आठ मिनट लगाती, ठीक है। लेकिन मेरी क्रीम ने पच्चीस मिनट में बॉन्ड तोड़ा था तो मैं इस पर जो है सिर्फ बारह मिनट तक प्रोडक्ट रखूँगी। ओके, ना तेरह मिनट होगा ना ग्यारह मिनट होगा, ठीक है। और जब हम फिक्सर का बारह मिनट या ग्यारह मिनट, मतलब जो भी हमारा हाफ टाइम है, आपके क्लाइंट का जो भी हाफ टाइम आता है, उसके बाद आप उसको ठंडे पानी से या नॉर्मल गर्म पानी से, बहुत ज़्यादा गर्म पानी से नहीं, प्रोडक्ट को अच्छी तरह से रिमूव कर दोगे। अच्छी तरह से, ये याद रहे, अच्छी तरह से, चाहे आपको वॉश करने में बीस पच्चीस मिनट ही क्यों ना लग जाए, जल्दी जल्दी ये काम नहीं करना है। बहुत अच्छी तरह से, बहुत आराम से प्रोडक्ट को एक एक बाल से निकालना है, चाहे वो फर्स्ट क्रीम हो चाहे वो ये सेकंड वाली क्रीम हो, ठीक है। चाहे वो फर्स्ट क्रीम हो चाहे वो सेकंड क्रीम हो, बहुत अच्छे पानी से इसको अच्छी तरह से निकालना है। और याद रहे पानी भी मीठा होना चाहिए, सॉल्ट वाटर नहीं होना चाहिए, ठीक है, जिससे हमारे रिज़ल्ट में बहुत इफ़ेक्ट आता है। हम छोटी-छोटी ये चीज़ों का ख्याल नहीं रखते तो हमें हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट नहीं मिलता है, ठीक है। इसकी एप्लीकेशन के बाद इसको हम जितना भी हमारा फर्स्ट एप्लीकेशन का टाइम है उसका आधा मिनट रख कर, आधा टाइम रख कर हम इसे नॉर्मल पानी से वॉश कर देंगे। और वॉश करने के बाद हम किसी भी कंपनी का या इसी कंपनी का जो थर्ड वाला मास्क था, मतलब सेकंड वाला मास्क था, आप वो अप्लाई कर दें, या फिर कोई भी नरिशिंग मास्क ले लें। लॉरीज़ का आता है, डिक्सन के भी वो हर्बलान आता है, और सिल्की वालों का भी आता है हर्ब बाम, और दो तीन और भी कंपनीज़ है जिनके आते हैं, आप उनके ले सकते हो। मैंने जो यूज़ किया है वो मैंने फाजीन का जार यूज़ किया है। लास्ट में मैं जब पानी से सारा प्रोडक्ट इनका निकाल दूंगी, इसके बाद मैं फाजीन को इनके बालों पर, जड़ों पर नहीं, याद रहिए रखिएगा एक एक पॉइंट, स्कैल्प को छोड़कर मैं इनकी सिर्फ बालों की लेंथ पर उसको अच्छी तरह से मल्सीफाई करूंगी, गीले बालों पर ही लगाऊंगी और उसको तकरीबन दस मिनट के लिए छोड़ दूंगी, ठीक है। टेन मिनट्स के लिए छोड़ दूंगी, स्कैल्प पर नहीं लगाऊंगी, सिर्फ लेंथ पे लगाऊंगी, ऊपर से लेके नीचे तक बहुत अच्छी तरह से एक एक स्टैंड उठाती जाऊंगी, मतलब एक एक लटों को उठाती जाऊंगी और अच्छी तरह से प्रोडक्ट को लगाती जाऊंगी। और टेन मिनट्स के लिए उन बालों को मैं ऐसे ही छोड़ दूंगी और फिर वापस अगेन उसको सादे पानी से रिंस आउट कर दूंगी, ठीक है। और ये सारा प्रोसेस मेरे वॉशरूम में हो रहा था, इसलिए उसको मैंने रिकॉर्ड नहीं किया है, बट मैंने बहुत डिटेल में समझाया है। अगर आप दो तीन बार मेरी वॉइस को सुनोगे तो आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। हाँ जी, तो अब मेरा ये सेकंड क्रीम का प्रोसेस भी ख़त्म हो रहा है जो मैं लगा रही थी, और इस दौरान मैंने आपको बात की भी सारी बातें बता दी है। उम्मीद करती हूँ आपको समझ आ गई होगी। और इसको लगा कर भी मैंने बता दिया है कि कितनी देर छोड़ना है, मतलब जो हमारी फ़र्स्ट क्रीम का टाइम है उसका आधा टाइम हम इस क्रीम को छोड़ देंगे। मेरी फ़र्स्ट क्रीम ने पच्चीस मिनट में बॉन्ड को तोड़ा था, तो मैंने इसको बारह मिनट तक अपने सर पे, मतलब अपने क्लाइंट के सर पे रखा था, और फिर फाजीन के जार से, फाजीन के हेयर मास्क से मैंने इनको फिर वॉश करा दिया था। पहले मैंने इस क्रीम को सादे पानी से अच्छी तरह से रिंस आउट कर लिया था बहुत अच्छी तरह से, और फिर मैंने फाजीन का मास्क लिया। ये देखिए मैंने इनको रख दिया था, और जब बारह मिनट पूरे हो गए तो मैंने फाजीन का मास्क लिया, जो अभी मैं आपको शो कर रही हूँ।
और इसको मैंने अच्छी तरह से बालों की लेंथ पर लगाया और फिर मैंने इसे रिंस आउट कर दिया, ठीक है। और अब ये देखिए लास्ट में रिज़ल्ट आप लोग। सबसे पहले आप उसको अच्छी तरह से अगर टॉवल ड्राई कर लोगे तो आपका बाल जल्दी ड्राई हो जाएगा। कोशिश क्या करें, जब भी आप ये बालों को वॉश कराया करें तो आप पहले बहुत अच्छी तरह से टॉवल ड्राई कर लिया करें, जिससे आपकी ड्राई में बहुत आसानी हो जाती है। अदरवाइज़ जो पानी टप टप टपक रहा टपकता रहता है उससे ये होता है कि हमारा ड्रायर बहुत टाइम ले लेता है, बाल मतलब सूखने में बहुत टाइम ले लेता है, ठीक है। अच्छी तरह से बालों को ड्राई करेंगे। और अब आपको हेयर ड्राई में ही मतलब मेरे ड्राई करते करते ही मेरा रिज़ल्ट पता चल जाएगा कि इतना अच्छी तरह से इनका रिज़ल्ट आया है बालों का। और अगर आप इसी प्रोसेस के ज़रिए rebonding करेंगे तो आपको कभी भी कंप्लेन नहीं आएगी। बट याद रखिएगा ये वर्जन हेयर पे मैंने काम किया है, ठीक है। इंशाल्लाह बहुत जल्द मैं आपको ट्रीटेड हेयर पे भी काम करना बताऊंगी कि जो हमारे पास हाईलाइट्स लो लाइट्स वाले बाल आते हैं या कलर वाले बाल आते हैं या rebonding को दोबारा रिबॉन्ड करना होता है, रिलैक्सिंग हम किस तरह से करते हैं वो भी आपको बताऊंगी, ठीक है। ये हमारा फाइनल रिज़ल्ट है, बिल्कुल आप लोग को नज़र आ रहा होगा कि कितना ज़बरदस्त और ऑसम रिज़ल्ट आया है। और उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अब जल्दी से सारे सवालात के जवाबात दे दो कमेंट बॉक्स में और मुझे बता दो कि आज की वीडियो आप लोग को कैसी लगी, ठीक है जी। अल्लाह हाफिज़।
हाँ जी, तो पहले तो बहुत सारा सॉरी क्योंकि आज की वीडियो बहुत लंबी हो गई, लेकिन बहुत डिटेल में बताना बहुत ज़रूरी था, अदरवाइज़ बहुत सारे सवाल जवाब आ जाते हैं मेरे मैसेंजर पर, मेरे इंस्टा पर, मेरे यहीं पर कमेंट बॉक्स में, और इवन अब तो watsapp नंबर पे भी आ जाते हैं, तो इसलिए डिटेल में बताना बहुत ज़रूरी था वीडियो को, ठीक है। तो मेरा पहला सवाल ये है कि मुझे ये बताएं कि आज जो हमने ट्रीटमेंट किया है वो किस तरह के बालों पे किया है, ठीक है। नंबर टू, मेरा दूसरा सवाल ये है कि जो हमने आज स्टेप्स किए, स्टेप्स फॉलो किए, वो कितने स्टेप्स फॉलो किए, ठीक है। नंबर थ्री, मेरा क्वेश्चन ये है कि मैंने जो आयरन चलाया है बालों पर वो मुझे मिनिमम कितने टाइम चलाना है, ठीक है। वर्जन हेयर अगर मेरे पास है, जिस तरह का बाल मैंने आज किया है उस तरह के बालों पे मुझे कितनी बार आयरन को चलाना है फर्स्ट प्रोसेस के बाद, ठीक है। तो मेरे ये तीन सवाल है, आप इनके जवाब मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में दे दो, ठीक है। और वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।